So hi everyone, myself Sonu Singh and welcome back to the channel So friends, आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूँ कि UPTU के अंडर B Pharma Courses करने के लिए वो कौन-कौन से इसे top government and top private colleges है, ठीक है वैसे आज देखें तो बहुत सारे इसे colleges हैं, ठीक है, लेकिन वो सारे colleges ना तो अच्छे होंगे और ना ही आपके लिए course complete होने के बाद वहाँ से कुछ benefit होगा But मैंने जो ये सारे colleges को list out किया हूँ, ये सारे colleges real में top हैं and अच्छे college है So friends, आप UPTU के through B Pharma को courses करना चाहते हो, तो ये वीडियो आपके लिए है, वीडियो को यार आन तक जरूर देखें And friends, चैनल पे आप नए आए हो तो चैनल को subscribe जरूर कर दें, मैं UPTU से related और भी जो भी update ये सब होते हैं लाता राता हूँ Concelling ये सब से related college में admission लेना हो, और भी educational वीडियो 11-12 के साथ जईए का preparation करते हो, study strategy, career option, career guidance, college reviews, college counseling ये सब से related में वीडियो हमेशा regular लाता राता हूँ So, चैनल पे आप नए आए हो तो चैनल को subscribe जरू कर दें, so friends, चलो finally वीडियो को start करते हैं and one by one वो सारे top colleges को देख लेते हैं, जिसमें कि आप UPTU के अंदर for B Pharma courses कर सकते हो, ठीक है So friends, आप लोग ये देख सकते हो, उत्तर परदेश, UPSEE, ठीक है, सब से first जो college है, वो है हमारा pharmacy college, शेफ़ाई, ठीक है इसका, इसमें B Pharma के courses कराया जाते हैं, इसका fee की बात करों, तो 86,200, fee या थोड़ा बहुत means आगे पिछे हो सकता है, ठीक है, भैरी कर सकता है लेकिन ये एक expected means fee है कि आप लोग को इतना means first year, second year, third year means per year इतना 86,200 हैंगे ये college शेफ़ाई means कानपूर के बगल में ही पड़ता है, उत्तर परदेश, और ये एक government college है, ठीक है और next college की बात करों, तो वो है छात्रपती साहुजी महराज इनवर्सिटी कानपूर ठीक है, ये कानपूर इनवर्सिटी के नाम से भी जाना जाता है इसमें बी फार्मा को कोर्सेस कराया जाते हैं, इसका total fee, ठीक है, four year का total fee, two like 84,652 है ठीक है, और ये भी एक government college है, तो ये भी एक बढ़ियां college है, इसमें आप लोग और fee याद थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है, ठीक है नेक्त कोलिज की बात करें, तो वह है United Institute of Pharmacy, जो कि अलावाबाद में पढ़ता है, इसमें बी फार्मा की कोर्सेस कराया जाता है, इसका फी थोड़ा सा हाई होता है, ठीक है, आप लोग देख सकते हो, four like 34,600 ठीक है, ये भी ये college अलावाबाद में पढ़ता है, यूपी में इसमें भी फार्मा की कोर्सेस कराया जाते हैं इसका फी आप लोग देख सकते हो थ्री लाइक फॉर थाउजेंड वनली यह जाउनपूर में पढ़ता है यूपी जाउनपूर यूपी यह यार गोर्मेंट कॉलेज है ठीक है जोकी सराइटाकी यूपी में पढ़ता है यह एक प्राइवेट कॉलेज ठीक है आप लोग यह आप देख सकते हो तो यह भी एक टॉप प्राइवेट गॉलेज है एडिश कोलेज के बात करें तो वह महात्मा गान्धी इस्टिट्यूट ऑफार्मेशी लखनौ इसमें भी फा कोलेज की बात करो तो यह है कमला नहरे इंस्टिचूट ऑफ मैनेजमेंट एंड टेक्नलोजी जो कि सुल्तानपूर ठीक है सुल्तानपूर यूपी में पड़ता है यह एक प्राइवेट कोलेज है और इसका भी मिन्स के बारे में प्राइवेट कोलेज का है इसलिए थोड़ा करते हैं नेक्स्ट कोलेज की बात करों तो वह है के आई एट ग्रूफ अफ इंस्टिचूशन गाजियाबाद इसमें भी फार्मेक कोर्सेश कराया जाते है इसका फी की बात करों तो यह है पाच लाग थर्टी एट थाउजन सेबन नाइनटी सिक्स इसका फी आगे पीछे म आप फार्मेशी जो की कानपूर यानि की कानपूर यूपी में पढ़ता है इसका आप लोग फीदेख सकते हो इसमें भी फार्मेंक कॉर्सेश अभेलेवल है इसका फीडिक आप लोग देख सकते हो फोर लाइक फुटी थाउजन ठीक है यह एक प्राइबट कॉलेज है जो फी थोड़ा सा अगर जो आपके बजट मिन्स कम है तो आप लोग इसमें फी थोड़ा कम लगता है ये कॉलेज ग्रेटर नुएटे में पढ़ता है यूपी ये भी एक प्राइवेट कॉलेज है इसका फी आप लोग देख सकते हो वनली टू लैक सिस्टी थाउजन ठीग है इसका फीस की बात करो तो थो थो फोड़ाजन टू नाइटीश ठीग है इसका फी मिन्स आगे पीछे हो जाकता है प्राइवेट मिन्स टॉप प्राइवेट कॉलेज में आता है इसका प्राइवेट कॉलेज की बात करों तो यह है इसमें भी फार्मा की कोर्सेस कराया जाते है इसका फी की बात करों तो यह है प्राइवेट कॉलेज की बात करों तो यह है श्री राम मूर्ती असमारक कॉलेज ऑफ इंजिनेरिंग एंड टेकनलोजी जो की बरेली में पड़ता है भी फार्मा की कोर्सेस इसका आप लोग फी देख सकते हो फी है 4,38,528 यह कॉलेज बारेली में पड़ता है यूपी में यह भी एक प्राइवेट कॉलेज है ठीक है इसका भी फी थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है